हेल्थ से जुड़ी सभी समस्याओं का समाधान पाने के लिए सब्सक्राइब किजिए हेल्दी हेल्थ यूचिप चैनल को और दबाईए इस गंटी को ताकि आप तक पहुंच सके हमारी लेटिस्ट वीडियो सबसे पहले हर साल मार्च महीने के दूसरे बुधवार को नो स्मोकिंग डे नो स्मोकिंग डे 2021 मनाया जाता है इसे मनाने का मकसद लोगों को स्मोकिंग छोड़ने के लिए जाग रुप करना है आप कम सिग्रेट पीते हूँ या ज्यादा इसका असर आपके पूरे बॉड़ी सिस्टम पर पढ़ता है आए जानते हैं कि स्मोकिंग किस तरह धीरे धीरे पूरे शरीर को अंदर से खोखला कर देती है नर्वस सिस्टम पर असर सिग्रेट में पाया जाने वाला निकोटीन आपके नर्वस सिस्टम पर बहुत बुरा असर डालता है ये आपके दिमाग में पहुँचकर कुछ समय के लिए तो आपको बहुत एक्टिव महसूस कराता है लेकिन जैसे ही इसका असर खत्म होता है आपको थकान महसूस होती है और फिर से सिग्रेट पीने की तलब होने लगती है निकोटीन की लट लग जाने पर स्मोकिंग की आदत छोड़ने में बहुत दिक्कत महसूस होती है बालों, स्किन और नाखून पर असर फेफरों के बाद स्मोकिंग का सबसे ज़्यादा असर इंटिग्यूमेंटरी सिस्टम पर होता है इसकी वज़र से आपके स्किन में साफत और बदलाव देखा जा सकता है खाल ही में हुई एक स्टड़ी के मुताबिक स्मोकिंग करने से स्क्यमस सेल कार्सिनोमा स्किन कैंसर का खत्रा बढ़ जाता है Smoking से नाखूनों में पंगल इनफेक्शन होने लगता है और बालतेजी से जढ़ने और सफेध होने लगते हैं कैसे छोड़े smoking की आदत Smoking छोड़ना बहुत मुश्किल का काम है लेकिन डॉक्टर से सलाह लेकर आप एक प्लान बनाकर इस पर काम कर सकते हैं कई नौन प्रिस्क्रिप्शन और प्रिस्क्रिप्शन दवाएं हैं जो स्मोकिंग छोड़ने में मदद करती हैं स्मोकिंग छोड़ने के लिए आप किसी सेंटर की भी मदद ले सकते हैं स्मोकिंग छोड़ने से धीरे धीरे आपका पूरा बोडी सिस्टम ठीक होने की तरफ बढ़ने लगता है